जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद मतीन, MODERN CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जो चैप्टर लेके आए हैं वो है गांधी युग। और गांधी युग, युग का दोस्तों ये मात्र केवल केवल 10 प्रश्न हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आप देखिएगा मैक्सिमम हर एग्जाम में पूछता रहता है। इसी तरीके से हम और प्रश्नों को लेते आते रहेंगे दोस्तों, सारे सब्जेक्ट सारे टॉपिक से, ठीक है ना। आइए बात करते हैं पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न है, गांधी जी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पर सही नहीं है कौन सा देखना है दोस्तों। तो ए है, उनका विवाह तेरह वर्ष की आयु में कस्तूरबा माखन जी से हुआ था, यानी जिनका नाम बाद में पड़ा था कस्तूरबा गांधी हो गया था, यानी ये वाला बिल्कुल प्रश्न ये सही है, यानी ए सही है। अब बात करते हैं दूसरा, गांधी जी लगभग छियालीस वर्ष की आयु में भारत लौटे। तो दोस्तों गांधी जी लगभग छियालीस वर्ष की आयु में भारत लौटे, अठारह सौ उनहत्तर में वो पैदा हुए थे, उनहत्तर सत्तर तीस और एक, एक, मतलब इकतीस वहाँ हो गया, पंद्रह इधर, यानी छियालीस वर्ष बाद वो भारत लौटे थे। बिल्कुल सही है, यानी देखा जाए तो ये भी सही है और बी भी सही है, है ना। गोपाल कृष्ण गोखले को गांधी जी का राजनीतिक गुरु माना जाता है, यह भी सही है। दोस्तों एक बात याद रखिएगा, जो ये है कि छियालीस वर्ष बाद भारत में लौटे थे, तो गांधी जी लगभग छियालीस वर्ष की आयु में ही भारत लौटे और फिर पूरे भारत में घूमते रहे और आखिरकार 1915 में अहमदाबाद में, यहाँ पे दिया है ना, 1918 में अहमदाबाद में साबरमती आश्रम की स्थापना की। तो दोस्तों ये गलत है। तो यहाँ पर जो साबरमती आश्रम की स्थापना किए थे वो 1915 में किए थे। उन्होंने सबसे पहले जब भारत हर जगह घूम टहल लिए, उसके बाद भारत में अहमदाबाद में उन्होंने साबरमती आश्रम की स्थापना की, यानी 1915। यानी ये सही है, ये सही है, ये वाला गलत है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, कौन सा कथन सही नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी, यानी ये सही नहीं है। अब बात करते हैं दूसरे प्रश्न की, चंपारण सत्याग्रह के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। अब इसमें कौन सा कथन सही है उस पर निशान लगाना है। तो दोस्तों इसे 1 अप्रैल 1918 को शुरू किया गया था, क्या यह सही है? नहीं, 19 अप्रैल 1917 को शुरू किया गया था चंपारण सत्याग्रह। कहाँ पर? बिहार में। ये क्या था दोस्तों चंपारण सत्याग्रह? दोस्तों इसमें जो किसान थे उनको ज़बरदस्ती ब्रिटिश हुकूमत द्वारा वो क्या कराया जाता था कि उनको तीन कठिया पद्धति के द्वारा उनसे एक बीघा ज़मीन पर, यानी एक बीघा बराबर बीस बिस्सा, तो एक बीघा बराबर बीस बिस्सा यानी बीस बटा तीन, यानी बीस बीघे बिस्से में तीन बिस्से पर नील की खेती करना अनिवार्य था, उन्हें एनी how करना पड़ता था। जो किसान नहीं कहते थे कि हम नहीं करते तो उनसे मुआवजा लिया जाता था। जो वहाँ के बड़े-बड़े जो मालिक होते थे वो पैसे तो ले लेते थे, लेकिन फिर भी उनको छूट नहीं देते थे, फिर भी कहते थे नहीं करना पड़ेगा। इससे किसान बहुत हताहत हुए और गांधी जी का बुलावा हुआ, गांधी जी वहाँ पर गए और किसानों को इंसाफ दिलवाएँ, ठीक है। तो यानी ये तो बिल्कुल गलत है, यानी 1 अप्रैल 1918 को शुरू नहीं हुआ था, ये शुरू हुआ था, कब शुरू हुआ था? 19 अप्रैल 1917 को, ठीक है ना। ये तो गलत हो गया। अब देखते हैं दूसरा, चंपारण सत्याग्रह गांधी का पहला सत्याग्रह आंदोलन था, ये तो बिल्कुल सही है, ये गलत हो गया और ये सही है।
अब तीसरा क्या, यह किसान आंदोलन था, तो बिल्कुल सही है, यानी किसानों का आंदोलन था। चंपारण सत्याग्रह पहला सत्याग्रह आंदोलन था गांधी जी का, तो ये देखा जाए तो ये दोनों सही, यानी दो और तीन सही है ना, तो दो तीन किसमें सही है, यानी कि बी, आंसर क्या हो जाएगा बी। अब बात करते हैं तीसरे प्रश्न की। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन व्यक्ति चंपारण सत्याग्रह से संबंधित नहीं है? तो इसमें जो है अब ये समझिए, ब्रज किशोर प्रसाद ये तो थे, चंपारण सत्याग्रह में थे, राजेंद्र प्रसाद थे, अनुग्रह नारायण सिन्हा भी थे, तो पंडित गोविंद वल्लभ पंत नहीं थे। इसका आंसर हो जाएगा पंडित गोविंद वल्लभ पंत। तो दोस्तों मैंने जैसे बताया चंपारण सत्याग्रह का आयोजन गांधी जी, राजेंद्र प्रसाद, ये वही राजेंद्र प्रसाद हैं जो, जो भारत के पहले राष्ट्रपति थे, उन्होंने भी, वो भी इसमें शामिल थे। ब्रज किशोर प्रसाद भी थे, अनुग्रह नारायण सिन्हा भी थे, एक और मुस्लिम थे जिनका नाम था मजहरुल हक, और आचार्य जे बी कृपलानी भी जी भी थे जो बिहार से नेतृत्व करते हैं, और बिहार के ये चंपारण सत्याग्रह में उन्होंने भी बढ़ चढ़ कर भाग लिया था। लेकिन मुख्य नेता कौन थे? महात्मा गांधी थे। आंसर हो जाएगा डी। अब बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन सा कथन the story of my experiment with the truth के बारे में सही नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर जो सही नहीं है ये सही है, यानी यहाँ पर होना चाहिए सही है, ठीक है। तो अब बात समझते हैं, तो the story of my experiment with truth के बारे में कौन सा सही है? तो यह मूल रूप से अंग्रेजी भाषा में लिखा गया था, तो दोस्तों ये गलत है, अंग्रेजी नहीं, मूल रूप से गुजराती भाषा में लिखा गया था। बाद में इसी किताब का जो प्रकाशन किया गया था 1940 में, महादेव देसाई ने इसका अनुवाद अंग्रेजी में किया था, यानी गुजरात से अंग्रेजी में कर दिया था। दूसरा है, इसमें गांधी जी के बचपन से लेकर 1921 तक जीवन का शामिल है, बिल्कुल सही है। इसमें गांधी जी को यानी बचपन अठारह सौ उनहत्तर से लेकर 1921 तक का जीवन का जितने भी वो थे सब शामिल किया गया इसमें। क्योंकि ये लिखा ही गया था 1927 में, तो बाकी उसके बाद 30 के बाद तो बात करेंगे नहीं, उसके पहले के जितने रहेंगे उतने के बारे में उल्लेख किया जाएगा। दूसरा, तीसरा है, यह पुस्तक मूल रूप से दो खंडों में प्रकाशित हुई, पहले 1927 में और दूसरे 1929 में। दोनों सही है, यानी ये भी सही है और दो भी सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दो और तीन। चौथा प्रश्न है, भारत में गांधी जी का दूसरा सत्याग्रह निम्नलिखित में से कौन था? खेड़ा सत्याग्रह, अहमदाबाद मिल हड़ताल या चंपारण सत्याग्रह, इनमें से कोई भी नहीं। तो दोस्तों सबको पता है कि अहमदाबाद मिल स्ट्राइक जो हुआ था 1918 में हुआ था। क्यों हुआ था? क्योंकि भारत में गांधी जी के नेतृत्व में दूसरा आंदोलन था और मिल मालिक जो थे ना वो बोनस वापस लेना चाहते थे। क्यों लेना चाहते थे? क्योंकि उस समय कुछ महामारी फैली हुई थी और किसान चाहते थे कि आप पेमेंट बढ़ाएं, यानी 20% के मुकाबले 50% बढ़ा दें और हमें बोनस भी दें। लेकिन मालिक लोग क्या करते, बोनस भी वापस ले लेना चाहते थे और वृद्धि भी नहीं कर रहे थे, जिसे गांधी जी ने इसी आंदोलन में भूख हड़ताल का आह्वान किया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, यानी अहमदाबाद मिल की हड़ताल, ये दूसरा आंदोलन था गांधी जी द्वारा। आंसर हो जाएगा बी।
छठा प्रश्न है, भारत में ब्रिटिश राज के दौरान तीन कठिया प्रथा क्या थी? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है तीन कठिया प्रथा, अभी जैसे मैंने बताया वो यही बात फिर यहाँ पे देखिएगा आप क्या है। ए, बिहार के किसानों द्वारा दिया जाने वाले एक प्रकार का किराया था, तो ये तो नहीं है। दूसरा है नील की अनिवार्य खेती, ये सही है। सी भी देख लेते हैं क्या है, एक प्रकार का तीर्थ कर जो किसानों द्वारा ब्रितानिया को दिया जाता था, बिल्कुल गलत, ये भी गलत है। डी तो गलत है, यानी दो सही है। तो दोस्तों नील की अनिवार्य खेती, मैंने क्या बताया अभी आपको कि चंपारण में जो किसान थे, वो जो खेती जिनका खुद की ज़मीनें होती थी, वहाँ के माल बागान के जो मालिक होते थे वो खुद कहते थे कि भाई देखो आपको बीस बिस्से में से, यानी एक बीघा में से तीन बिस्से पे कम से कम खेती तो करना पड़ेगा नील का। और नील की खेती क्यों करवाते थे? क्योंकि दोस्तों जो ब्रिटेन उटेन था ना, ब्रिटेन, आयरलैंड, ये सब देशों में नील की बहुत डिमांड थी, तो डिमांड के और अच्छे पैसे मिल जाते थे, तो ज़बरदस्ती किसानों से करवाया जाता था और बहुत मेहनत होता था। और किसान जब करते थे, जब अंग्रेज़ को देखते थे, वो अंग्रेज अंग्रेज़ लोग उस हिसाब से किसानों को पैसे नहीं दे पाते थे, इसलिए बड़ा हताश होकर भारतीय किसान थे वो इस पद्धति को अपनाना नहीं चाहते थे और मना कर देते थे। तो इसको फिर किसने, गांधी जी ने इस आंदोलन को चलाया, जिसको चंपारण आंदोलन के नाम से जाना जाता है, और किसानों को इससे मुक्त कराते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। सातवां प्रश्न है, महात्मा गांधी की माँ का क्या नाम था? तो लीलावती, पुतलीबाई, शारदाबाई और कुसुमा देवी। तो दोस्तों शायद इसके आंसर सबको पता होना चाहिए, लेकिन अगर यहीं पे आ जाता कस्तूरबा गांधी तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि लोगों को पता ही, लोग अक्सर करके माता पत्नी में भूल जाते हैं कि कौन सा ये आंसर होगा। तो यहाँ पर आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? पुतलीबाई, यानी बी आंसर सही है। अब बात करते हैं आठवें प्रश्न की। आठवां प्रश्न क्या है? गांधी जी को हाफ न्यूट फकीर किसने कहा? यानी गांधी जी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? Lord Mountbatten, B Clement Attlee, C Ramsay MacDonald या डी विंस्टन चर्चिल। तो इसका आंसर हो जाएगा विंस्टन चर्चिल। दोस्तों लेकिन जब उन्होंने अर्धनंगा फकीर कहा था, गांधी जी ने इस नाम को प्रशंसा के रूप में माना था, यानी गांधी जी ने इस बात का जरा से बुरा नहीं माना। इससे अंग्रेज लोग बहुत चिढ़ जाते हैं और मतलब जैसे कहते हैं ना, खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, वो लोग सोचते हैं कि मैंने इसको उल्टा सीधा बातें कही गांधी जी को और इसने कोई एक्शन नहीं लिया, ऐसा कैसे हो सकता है? तो गांधी जी ने बिल्कुल इस पर कोई एक्शन नहीं लेते हैं। आइए दोस्तों नौवां प्रश्न देखते हैं, गांधी जी के नेतृत्व में आंदोलनों का सही कालानुक्रम क्या है? तो दोस्तों आपको पता है कि जो खेड़ा किसान सत्याग्रह हुआ था वो कब हुआ था? 1918 में, यानी अगर बात करें इसकी तो ये हुआ था 1918 में, ठीक है। अब वही बात करते हैं खिलाफत और असहयोग आंदोलन कब हुआ था? तो खिलाफत और असहयोग जो हुआ था वो 1920 में हुआ था ना, यानी 1920 में हुआ था। और व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था? 1933 में, 1933 में। तो देखा जाए तो यही सही होगा। क्यों? अब देखिए यहाँ पर दूसरे में क्या है, असहयोग आंदोलन दिया हुआ यानी 1920 वाला, चंपारण 1917 दे दिया है, तो यानी ये तो गलत हो गया पहले ही से।
उसके बाद देखिए यहाँ पर चंपारण यहाँ लास्ट में दे दिया उन्नीस सौ सत्रह में, तो ये भी गलत हो जाएगा। अब यहाँ दिया चंपारण सत्याग्रह, फिर दे दिया खिलाफत आंदोलन, तो खेड़ा को बाद में रख दिया यहाँ पर बाद, जबकि ये यहाँ पर होना चाहिए था ना, दूसरे नंबर पर होना चाहिए था, तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा, यानी इसका आंसर हो जाएगा ए। आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। यानी खेड़ा किसान सत्याग्रह, खिलाफत और सहयोग आंदोलन, व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये सही हो जाएगा। देखते हैं दसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो दोस्तों इसमें ए हो जाएगा गांधी इरविन समझौता 1931, ये बिल्कुल सही है। गांधी जी का और इरविन जी का जो समझौता हुआ था 1931 बिल्कुल सही है। गांधी जी ने कांग्रेस के बेलगाम सत्र की अध्यक्षता की थी 1926 में, तो ये गलत है, ये गलत है, 1924 में किया था गांधी जी ने बेलगाम सत्र की अध्यक्षता, ठीक है ना। उसके बाद सी है चौरी चौरा घटना घटी थी 1922 में, बिल्कुल सही है। डी है गांधी ने व्यक्तिगत नागरिक अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था 1933 में, यह भी सही है। यानी जो इसका आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बी, ये मेल नहीं खाता है। दोस्तों ये है आज का हमारा 10 प्रश्न गांधी जी युग से लेकर। दोस्तों इसी तरीके से और भी प्रश्न लेकर आएंगे, अगले वीडियो का इंतजार कीजिए। जय हिंद, जय भारत।